हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Coast Guard Navik GD DB और यांत्रिक के रिगार्डिंग स्टेज 1 सेक्शन 1 आपके साइंस के प्रैक्टिस सेट नंबर के लेक्चर 2 को। यह आपका कंबाइंड क्वेश्चंस के सीरीज चल रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, हमने आपको बताया है प्रीवियस लेक्चर नंबर 1 में ही कि आपको कंबाइंड क्वेश्चंस की सीरीज चलेंगे। यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी से रिलेटेड सभी को मिलाकर आपको क्वेश्चंस यहाँ पे दिए जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। और आपको बता दें कि इन वीडियोस में कोई भी प्रॉब्लम होगा, किसी भी क्वेश्चन से प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। हालांकि इसमें प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए क्योंकि जनरल साइंस के क्वेश्चंस है, आपको जो क्वेश्चंस के सटीक आंसर है वो आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। मे बी अगर किसी क्वेश्चन में अगर थोड़ा सा भी आपको प्रॉब्लम लगता हो तो एक बार गूगल पे भी सर्च कर लीजिएगा और then फिर आप हमसे पूछिएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। आपको बता दें कि हमने आपके लिए 89 रुपीज़ का बैचेज प्लान किया है, जिसमें कि आपको सभी वीडियोस जो आपको यहाँ पे यूट्यूब पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं उनके पीडीएफ, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के जितने भी वीडियोज़ हैं उनके पीडीएफ। प्रीवियस ईयर में हमने आपके लिए 42 प्रैक्टिस सेट्स दिया है आपके साइंस के रिगार्डिंग, और इस 42 प्रैक्टिस सेट्स से में सभी में हमने 10-10 क्वेश्चन दिया है, तो 420 प्रैक्टिस सेट्स यहाँ पे आपके हो जाते हैं, 420 क्वेश्चंस। और इन क्वेश्चन से प्रीवियस ईयर में भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे और इस बार भी पूरे पूछे जाने के चांसेस हैं। तो इन सभी वीडियोस के पीडीएफ और आपके प्रैक्टिस सेट्स, आपको लास्ट एग्जामिनेशन के समय में प्रैक्टिस सेट्स भी कुछ दिए जाएंगे आपको, उसके पीडीएफ के रिगार्डिंग हमने आपके लिए 89 रुपीज़ का बैचेस प्लान किया है। तो ये बैचेस आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, सो आप जाकर इसे जरूर लीजिएगा। और कैसे लेना है, क्या करना है, वो आप जाइए चैनल पे, चैनल को खोलिए, Defence tutor चैनल को खोलिए, वहाँ पे आपको स्टार्टिंग में ही वीडियोज़ मिल जाएंगे। वहाँ पे जाकर आप इसके बारे में देख सकते हैं कि हमें क्या क्या इसके लिए आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। क्वेश्चन नंबर 1 है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा जा रहा है कि the fourth state of matter is known as. देखिए, जैसा कि आपको पता है कि मैटर जो होते हैं वो 3 स्टेजेस में जनरली होते हैं। लिक्विड क्या होते हैं आपके, सॉलिड, लिक्विड और गैसेस, ठीक है। और एक एक्स्ट्रा स्टेजेस होता है जिसे कि हम फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर के नाम से जानते हैं, तो उसका नाम क्या होता है? तो जो आपका फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर होता है, यानी पदार्थ की जो चौथी अवस्था होती है, पदार्थ की जो चौथी अवस्था होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम प्लाज्मा कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाता है? Option number 3 is the right answer, ठीक है, plasma, option number 3। Next question है आपका नंबर सेकेंड। देखिए, जिसके बारे में आपको जानने की जरूरत होगी तो वो आपको बताया जाएगा, नहीं तो कोई आपको एक्स्ट्रा जानकारी नहीं दी जाएगी जिससे कि आपको जानना जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आपको सिंपल जिसके बारे में जानना रहेगा, आपको पता है कि हम जनरल साइंस के जो भी क्वेश्चन देते हैं आपके बारे जिसके बारे में आपको थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए होगा, मे बी इसके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं आपके, तो वो आपको दिया जाएगा, नहीं तो सिंपली आंसर बताते हुए निकलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका Lambert law is related to, ठीक है। लैम्बर्ट लॉ जो होता है वो किससे रिलेटेड होता है? तो लैम्बर्ट लॉ बताइए किससे रिलेटेड होता है? तो लैम्बर्ट लॉ जो होता है वो आपके इल्यूमिनेशन से रिलेटेड होता है, यानी आपके वो रोशनी के बारे में हमें संबंधित रिलेट करता है, यानी उसके बारे में हमें बताता है। अब देखिए लैम्बर्ट लॉ क्या होता है। लैम्बर्ट लॉ एक्चुअल में होता है कि जो लैम्बर्ट लॉ हमें बताता है कि इंटेंसिटी ऑफ जो लाइट, यानी लाइट का जो इंटेंसिटी होता है वो किसी सरफेस पे, किसी भी सरफेस पे लाइट का जो इंटेंसिटी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके कोसाइन एंगल यानी कोसाइन थीटा नहीं कॉस थीटा के, ठीक है, और साथ ही साथ उसके सरफेस के जो नॉर्मल होते हैं उसके, ठीक है। तो आपको लैम्बर्ट्स लॉ के बारे में जानने की जरूरत नहीं है, सिंपल याद रखिए कि लैम्बर्ट्स लॉ अगर होता क्या है आपसे ये कभी नहीं पूछेगा। लैम्बर्ट्स लॉ आपके किस चीज़ के बारे में हमें बताता है, तो वो हमें इल्यूमिनेशन के बारे में बताता है, ये आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option number 4। Next question आपका है number third question. Number third question में लिखा जा रहा है कि which of the following laws indicates, sorry which of the following laws validates the statements that matter can neither be created nor be destroyed. इनमें से कौन सा लॉ जो होता है वो हमें बताता है कि मास को यानी मैटर को ना ही हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये सभी को पता होता है। ये हमें law of conservation of mass से पता चलता है, यानी mass can neither be created और not be destroyed. उसी प्रकार से matter can neither be created nor be destroyed, ठीक है। तो ये हमें law of conservation of mass यानी द्रव्यमान के संरक्षण का नियम जो होता है वो हमें इस चीज़ के बारे में बताता है, ठीक है। और यही नियम आपको एनर्जी के थ्रू भी लगता है कि energy can neither be created nor be destroyed, तो वो हमारा law of conservation of energy हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैटर है जिसे कि हम मास के तौर पर लेंगे, तो हमारा इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है number fourth question. Number four question में लिखा जा रहा है कि decibel is a unit for, decibel जो होता है वो किसका यूनिट होता है। तो सबसे पहले बता दें कि डेसीबेल को हम DECIBEL जो होता है डेसीबेल, इसे हम स्मॉल dB से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। तो आपको यह पता होना चाहिए कि स्मॉल dB से भी हम डेसीबेल को डिनोट करते हैं, और डेसीबेल जो होता है वो हमें साउंड के इंटेंसिटी के बारे में बताता है, ठीक है। ये जो होता है आपके डेसीबेल, ये इंटेंसिटी ऑफ साउंड को मेजर करने में यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंटेंसिटी ऑफ साउंड के बारे में हमें बताता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। तो डेसीबल किसका यूनिट होता है, तो साउंड का यूनिट होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है यानी ध्वनि ऑफ तीव्रता, यानी ध्वनि की तीव्रता का यूनिट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नंबर 5 लिखा जा रहा है कि the term isoneph indicates the line of equal, ठीक है। तो जो आपका आइसोनेफ शब्द है ये हमें किस चीज़ के बारे में बताता है, यानी ये बताता है हमें, इंडिकेट्स करता है line of equal, equal line किस चीज़ के लिए, तो इक्वल लाइन ऑफ क्लाउडनेस के बारे में हमें बताता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर 1, यानी बादल छा जाने, यानी इक्वल लाइन ऑफ क्लाउडनेस के बारे में बताता है। यानी आइसोफोन जो होता है, सॉरी आइसोनेफ जो होता है वो इंडिकेट करता है इक्वल क्लाउड ओवर, यानी इक्वल क्लाउड या फिर कह सकते हैं इक्वल क्लाउडीनेस के बारे में हमें बताता है, ठीक है। ठीक है, क्या करते हैं कि जब आपके जो भी रेनफॉल जब होते हैं तो उसमें रेनफॉल में टेम्परेचर का वेरिएंस, ऑकरेंस, रेनफॉल होने का वेरिएंस कह सकते हैं कि रेनफॉल हो सकता है फिर नहीं हो सकता है, उसके डिग्री के यानी उसके रेनफॉल के स्लोप जो होते हैं, जो कर्व होता है उसके वेरिएंस, इन सभी चीज़ को क्या करते हैं एक इक्वल लाइन के कर्व से हम डिनोट करते हैं और उसी लाइन के कर्व को हम क्या कहते हैं आइसोनेफ के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि आइसोनेफ जो होता है वो हमें इक्वल लाइन ऑफ क्लाउडनेस के बारे में बताता है, ठीक है।
तो इसका आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। नेक्स्ट आपका है नंबर 6 क्वेश्चन। नंबर 6 में लिखा जा रहा है कि the atmospheric layer reflecting radio wave is called, ठीक है। वैसा एटमॉस्फेरिक लेयर जो क्या करे, रेडियो वेव को रिफ्लेक्ट कर दे, ठीक है। वैसा एटमॉस्फेरिक लेयर, जैसे आपको पता होगा कि एटमॉस्फेयर में बहुत सारे लेयर होते हैं, जैसे आपके स्ट्रेटोस्फीयर, ओजोनोस्फीयर, मेजोस्फीयर, आयनोस्फीयर, इसी प्रकार के आपके यहाँ पे चार यहीं पे दिया गया है, और भी अदर लेयर भी होते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा एटमॉस्फेयर का लेयर है जो कि रेडियो वेव को क्या करता है, आपका रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। तो वो आपका जो कह सकते हैं एटमॉस्फेरिक लेयर होता है उसे हम कहते हैं आयनोस्फीयर। क्या कहते हैं, आयनोस्फीयर। तो आंसर हो जाता है option number 2 is the correct answer, ठीक है। आयनोस्फीयर जो होता है, यहाँ से क्या होता है, हमारा रेडियो वेव जो होता है वो रिफ्लेक्ट होकर नीचे चला जाता है। आयनोस्फीयर का जो रेंज होता है वो कितना होता है, तो आयनोस्फीयर का रेंज जो होता है वो आपका 85 किलोमीटर से लेकर, यहाँ पे लिख देते हैं हम आपके लिए, वो आयनोस्फीयर का जो रेंज होता है वो 85 किलोमीटर से लेकर कितना होता है, अप टू 600 किलोमीटर तक का रेंज इसका होता है, ठीक है। और ये कहाँ, एबव अर्थ सरफेस होगा, अर्थ सरफेस से ऊपर ही ना, तो क्या होगा, तो 85 किलोमीटर से लेकर 600 किलोमीटर तक के इसका रेंज होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है number 7 question. Number 7 question में लिखा जा रहा है कि cryogenics is the science dealing with, ठीक है। क्रायोजेनिक्स जो होता है ये साइंस, सॉरी क्या पूछा जा रहा है आपसे, सॉरी आपसे पूछा जा रहा है कि क्रायोजेनिक्स जो होता है ये हमें, ये क्या होता है, एक साइंस का टर्म होता है जो कि हमें किस चीज़ से डील करवाता है। तो ये जो क्रायोजेनिक्स होता है ये हमारा साइंस का एक टर्म है जो कि हमें लो टेम्परेचर के बारे में बताता है। यानी कहने का मतलब आप किसी भी सब्सटेंस को, किसी भी पदार्थ को यदि आप लो टेम्परेचर पर उसके बारे में स्टडी कर रहे हैं, यानी कि आप जान रहे हैं कि उस लो टेम्परेचर पर उसके मटेरियल जो होगा हमारा, उसके साथ क्या होगा, उसके साथ कैसा प्रभाव पड़ेगा, उस पर कैसा चेंजिंग आएगा, क्या क्या उसके बारे में होगा, तो इस चीज़ का स्टडी हम क्रायोजेनिक्स के में करते हैं, जो कि क्या होता है, हमें लो टेम्परेचर पे हम किसी भी पदार्थ का स्टडी करते हैं, ठीक है। तो सिंपल से बात है कि क्रायोजेनिक्स जो होता है हमें किसी भी पदार्थ, किसी भी मैटर के लो टेम्परेचर पे स्टडी करने के बारे में बताता है। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर 2, यानी कम तापमान पर स्टडी करेंगे किसी मटेरियल का तो वो हमारा क्या हो जाएगा, क्रायोजेनिक्स में आ जाएगा, ठीक है। और क्रायोजेनिक्स में जो हमारा टेम्परेचर स्केल होता है जिसमें कि हम नापते हैं अपने टेम्परेचर को, वो होता है हमारा केल्विन और रैंकिंग स्केल, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, ये भी मे भी क्वेश्चन कहीं पूछ दे कि इसमें किन किन स्केल को मापते हैं, तो इसमें हम मापते हैं केल्विन एंड रैंकिन, ठीक है, RANKINE, Rankin scale. इन दो स्केल में क्या करते हैं हम अपने कह सकते हैं कि हमारा क्रायोजेनिक जो टेम्परेचर होता है उसको हम मापते हैं, ठीक है। तो अच्छे से लिख देते हैं RANKINE, ठीक है, रैंकिंग, ये दो टेम्परेचर में। आपको बता दें कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में, यानी फ़ारेनहाइट एंड सेल्सियस में हम क्या करते हैं, डिग्री सेल्सियस में इसे हम नहीं नापते हैं। अच्छे से लिख देते हैं फिर से डिग्री सेल्सियस ऐसे, इसमें हम क्या करते हैं, इसको हम नहीं नापते हैं, इसको मापते हैं हम सिर्फ केल्विन एंड रैंकिंग स्केल में, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नंबर 8। नंबर 8 में लिखा जा रहा है कि the mass energy relation is the outcome of, जो मास एनर्जी रिलेशन होता है यह किसका आउटकम होता है। तो सिंपल सी बात है कि आपने सीखा होगा कि E equal to जो होता है वो आपका होता है mc square के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से हम मास एनर्जी रिलेशन के बारे में जानते हैं कि E equal to क्या होता है, mc square होता है, और इसे हम थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। आपने सीखा होगा, आपने पढ़ा होगा आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, तो वहाँ पे आपने सीखा है कि E equal to क्या होता है, mc square होता है, जहाँ m जो होता है आपका मास होता है, E जो होता है एनर्जी होता है, और c क्या होता है आपका वेलोसिटी ऑफ लाइट होता है, ठीक है। तो इस मास एनर्जी रिलेशन को हम थ्योरी ऑफ सॉरी, तो क्या होगा इसका answer, E equal to mc square, यानी आपका थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, यानी इसे हम कहते हैं general theory of relativity. Option number 2 is the correct answer, ठीक है। तो सॉरी जनरल थ्योरी ऑफ नहीं, इसे हम क्या कहते हैं स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर 2 क्या है करेक्ट आंसर नहीं हो जाता है, ये आपका गलत आंसर है। थोड़ा सा जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी नहीं, इसे हम स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के नाम से जानते हैं, यानी सापेक्षता का विशेष सिद्धांत, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, 4 is the correct answer. तो इसमें भी क्या हो सकता है, थोड़ा सा मिसलीड हो सकते हैं आप थोड़ा सा इसमें, तो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी नहीं, इसका आंसर होगा स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ठीक है। तो option number 4 is the correct answer. Next आपका है number 9 question. Number 9 question में लिखा जा रहा है कि which of the following are used for accurately measuring very small time interval, ठीक है। इनमें से कौन सा, किस चीज़ का हम बहुत छोटे समय के अंतराल को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होता है, तो होता है आपका एटॉमिक क्लॉक। एटॉमिक क्लॉक को क्या करते हैं हम, बहुत ही कह सकते हैं कि एक्यूरेटली, यानी बहुत ही सावधानी से कह सकते हैं हम कि बहुत छोटे टाइम इंटरवल को मेजर करने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं। तो एटॉमिक क्लॉक इसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number 3 is the correct answer, यानी परमाणु घड़ियाँ का उपयोग करते हैं हम किस चीज़ के लिए, बहुत सटीक रूप से कम समय को अंतराल को मापने के लिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। नंबर 10 क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि why does bleeding occur through the nose in high mountains region, ठीक है। कहा जा रहा है कि नाक से खून क्यों निकलता है जब हम उच्च पर्वतीय क्षेत्र में जाते हैं, तो ठीक है। तो इसका रीजन क्या होता है, तो जब हम उच्च पर्वतीय क्षेत्र में जाते हैं तो हमारे नाक से खून क्यों निकलता है, तो ऐसा होता है ड्यू टू क्या होता है, हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है किसी पर्सन का वो बढ़ जाने के कारण एल्टीट्यूड पे, यानी हमारा जो ब्लड का प्रेशर होता है और यानी कहने का मतलब इंटरनल प्रेशर जो होता है और एक्सटर्नल प्रेशर जो होता है उसके डिफरेंस हो जाने के कारण ऐसा क्या होता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है जब हम ऊंचे क्षेत्र पर जाते हैं वो क्या होता है हमारा इंक्रीज कर जाता है, ब्लड प्रेशर हमारे क्या होते हैं इंक्रीज कर जाते हैं, ठीक है। तभी हमारे नाक से क्या होता है खून निकलता है। तो इसका आंसर हो जाता है option number 3 is the correct answer, ठीक है। यानी किसी व्यक्ति के रक्तचाप ऊंचाई पर बढ़ता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, option number 3 is the correct answer. तो ये क्या थे आपके 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि हमने आपको यहाँ पे दिया है। तो फिर भी क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम रह गया होगा, अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस थे जो कि थोड़ा सा अलग टाइप के थे, कुछ नए प्रकार के थे क्वेश्चंस। तो सभी क्वेश्चंस को सीखना इंपॉर्टेंट होता है, सभी क्वेश्चंस को पढ़ना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि मे भी अगर आपसे कोई भी क्वेश्चंस पूछ दे, अगर आप पढ़े रहिएगा तो हो सकता है कि आपको वही क्वेश्चंस पूछ दे, तो इससे चांसेस क्या होते हैं आपको नंबर एक तो नंबर एक एक्स्ट्रा नंबर मिल जाएगा ना आपको, तो वो आपको फ़ायदा देगा। लेकिन अगर आप नहीं पढ़ के जाते हैं तो वो आपको क्या होगा, परेशानी दे सकता है। तो इस कारण से पढ़ लेने में कोई दिक्कत नहीं होता है। सो इस कारण से कुछ कुछ अलग अलग टाइप के क्वेश्चन भी हम आपको यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आपका कौन सा क्वेश्चन था, एक थोड़ा सा डिफरेंट तरीके का ये क्रायोजेनिक वाला क्वेश्चन था, ये अलग क्वेश्चन है आपके, फिर ये आपका ये आइसोनेफ वाला क्वेश्चन डिफरेंट है। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपको पढ़ना जरूरी होता है। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।